ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि सावन का बहुत ही प्यारा सा महीना चल रहा है और आ गई है सावन की आखिरी अष्टमी, जो कि इस पूरे महीने को बहुत खास और बहुत विशेष बनाती है। अगर आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है या आपकी कोई ऐसी इच्छा है जो बहुत दिन से अधूरी है, पूरी नहीं हो पा रही है, तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा सुन के बहुत अच्छे से बताऊँगा। बस काली मिर्च लेना होगा और उसके पानी से छोटा सा उपाय करिएगा, जीवन के सारे कष्ट आपके खत्म होंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं, इस पूरी वीडियो में हम लोग चार बहुत ही प्यारे से उपाय की बात करेंगे जो कि आप सबको ज़रूर करने चाहिए, है ना। चलो, सबसे पहले हम लोग मनोकामना पूर्ति यानी कि इच्छा पूर्ति के लिए इस प्यारे से उपाय को समझते हैं। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा काली मिर्च, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, मात्र एक काली मिर्च लेना है। कितना? एक काली मिर्च। साथ ही साथ यहाँ पर आपको दिख रहा होगा चावल का दाना, बहुत सारा दिख रहा है। हमें बहुत सारे चावल के दाने भी नहीं चाहिए, एक चावल का दाना जो खंडित ना हो, टूटा हुआ बिल्कुल भी नहीं हो, है ना। इन दोनों चीज़ों को लेना, एक तांबे का लोटा लेना। तांबे के लोटे में क्या करोगे, जल भरोगे अपने घर से, और जो मैंने एक काली मिर्च दिखाई वो डाल देना, जो एक चावल का दाना दिखाया वो इसी कलश के अंदर डाल देना और इसको लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास। इस उपाय को घर पे नहीं करना है, महादेव के मंदिर में ही करना है ना। फेस रखना उत्तर दिशा यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन, मन हो सुबह कर लो, मन हो शाम को भी कर सकते हैं ना। हम सबको पता है कि महादेव का पूरा परिवार शिवलिंग पे ही विराजमान है, पता है ना आप सबको। तो आपको क्या करना है, जो काली मिर्च चावल वाला जल है, सबसे पहले थोड़ा सा जल चढ़ाएंगे भगवान गणेश के स्थान पे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करते हुए, ठीक है, पूरा नहीं, बहुत थोड़ा सा चढ़ाना। दूसरा आपको वही जल समर्पित करना होगा भगवान कार्तिकेय के स्थान पे, जो कि शिवलिंग के लेफ्ट साइड होता है, ठीक है, थोड़ा सा जल वहां समर्पित करना। फिर तीसरी जगह पे आपको समर्पित करनी होगी माता अशोक सुंदरी के स्थान पे, जो कि भोले शंकर की सबसे छोटी और सबसे प्रिय पुत्री हैं, थोड़ा सा जल यहाँ चढ़ाना। और जो चौथी जगह चढ़ाओगे, ये जो माता का हस्त कमल दिख रहा है, यहाँ पर उस कलश का थोड़ा सा जल यहाँ पर भी समर्पित करना श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करते हुए। अब बचता है जितना भी जल आपके कलश में, फेस रखना उत्तर दिशा नॉर्थ डायरेक्शन और महादेव के शिवलिंग के ठीक ऊपर समर्पित कर देना श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करते हुए। जब पूरा जल आप समर्पित करोगे, जल बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरेगा। इसको अपने दाहिने हाथ राइट हैंड में लेके अपने दोनों आंखों पर लगा करके किसी भी काम के लिए जाओगे, वो सारा काम आपका सफल जरूर होगा और जिस कामना से करोगे वो कामना तो आपकी पूरी होगी ही। बात आई समझ में? तो इस पहले उपाय को आप सभी ज़रूर करना। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। अब हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। दूसरा उपाय तो मैं आपको कई बार बता चुका हूं, बस इस बार आपको याद इसलिए दिलाना है क्योंकि इस टाइम क्या हो रहा है, बहुत सारे एग्जाम आ रहे हैं, बहुत सारी परीक्षा आ रही है और बिजनेस को भी स्टार्ट करने वाले दिन आ रहे हैं। तो आप सभी लोग इस उपाय को करेंगे, है ना। क्या करेंगे, आपको इस तरीके से लेना होगा काली मिर्च, है ना। काली मिर्च को पीसना नहीं है, ना ही कुछ भी नहीं करना है। आपको 4 से 5 काली मिर्च खड़े खड़े लेना। कितने? 4 से 5 काली मिर्च खड़े लेना। मन हो तो पीस भी सकते हो, बट पीसने की क्या ही ज़रूरत है, बस 4 से 5 काली मिर्च लेना। और आपको लेना होगा इस तरीके से दूध, और दूध होगा कच्चा दूध। कौन सा? गऊ माता का कच्चा दूध। अगर आपको दूध नहीं मिलता तो उपाय नहीं करेंगे, लेकिन कोई और दूध नहीं लेंगे, ठीक है। आपको उस काली मिर्च को इस दूध के अंदर डाल देना है और जिस दिन आपका एग्ज़ाम हो, जिस दिन आपका पेपर हो, उससे पहले, चाहे तो उसी दिन या फिर उससे पहले आपको महादेव के शिवलिंग के ऊपर उस दूध वाला जो काली मिर्च का जल है वो महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है कुंदकेश्वर महादेव के नाम से। अब देखो, ऐसा नहीं कि अगर एग्ज़ाम है तभी करोगे इस उपाय को, नहीं। अगर आपके किसी भी काम के लिए घर से बाहर जा रहे हो और आपको लगता है नहीं ये काम मेरा होना ही चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है, तो आपको वो समर्पित कर देना होगा अपनी कामना को कहते हुए। बात आई समझ में? तो जो भी व्यक्ति इस तरीके से उपाय को करता है उसकी सारी इच्छाएं, सारे विशेष बहुत जल्दी पूरे होते हैं, है ना। बात आई समझ में? तो यहाँ पर हम लोगों ने दो उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में अपने तीसरे उपाय की तरफ। लेकिन तीसरा उपाय बताने से पहले एक छोटा सा काम आप सबको करना है, और वो है वीडियो को करेंगे लाइक। जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। चलो अब समझते हैं इस तीसरे उपाय को, लेकिन सबसे पहले इसके बेनिफिट समझते हैं। इस उपाय के एक फ़ायदे हैं और वो है बीमारी को लेके। कोई भी व्यक्ति आपके घर में है ना जो बहुत ज़्यादा बीमार पड़ा हुआ है, एक बात और बता दूं, बाहर से जो हॉर्न वगैरह की आवाज़ आ रही है उसको थोड़ा इग्नोर करना, मैं बाहर हूँ, बहुत आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन क्या ही करें, वीडियो भी बनाना है। तो बीमार अगर कोई बहुत ज़्यादा है, इस उपाय को करेंगे ना। बहुत आसान सा, बहुत ही प्यारा सा उपाय है, अचानक से मैंने सुना, हमें लगा बताना चाहिए। आपको लेना होगा इस तरीके से तांबे का लोटा, है ना। तांबे के लोटे में भरोगे जल, वो भी अपने घर से। बाकी इसमें आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नहीं डालना है, बस ऐसे का ऐसा कलश लेना और इसको लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास, है ना। फेस रखना उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन, और पूरा का पूरा जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करेंगे कुंदकेश्वर महादेव के नाम से। किसके नाम से? कुंदकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करना। और जल बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरेगा। इस जल को जिस ज, मतलब जिस कलश से जल चढ़ाया है वही पात्र यहाँ पे लगा करके जल को रोक लेना, ठीक है। रोकने के बाद इसको लेके चले आना आप अपने घर पे। और जो भी व्यक्ति बीमार होगा, जो भी व्यक्ति बीमार है ना, आप क्या करेंगे, जब वो व्यक्ति नहाने के लिए जाएगा तो उसकी बाल्टी में वही जल आपको डाल करके और उस व्यक्ति को स्नान करा देना है, नहला देना है। करके देख लीजिएगा, 2 से 3 दिन करके देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। बस महादेव का नाम भूलना मत, कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेके इस उपाय को करना होगा। जब बहुत बहुत ज़्यादा विषम परिस्थिति आ जाती है हमारे लाइफ में, ऐसा कोई काम बनने वाला नहीं होता, तो हमेशा कुंदकेश्वर महादेव के नाम से उपाय करना चाहिए, ठीक है। समझ में आई बात? चलो, तो यहाँ पर हम सभी लोगों ने तीन उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में अपने चौथे उपाय की तरफ। चौथा उपाय भी बहुत प्यारा है, बहुत सुंदर है। ये भी है बीमारी के लिए कि अगर कोई व्यक्ति बहुत बीमार है, खासकर अगर उसको मिर्गी के झटके आते हैं ना, जैसे मिर्गी बहुत होती है या फिर वो पड़े पड़े चौंक जाता है, उठ के खड़ा हो जाता है, ऐसी सिचुएशन है या फिर बीमारी बहुत ज़्यादा है, इस उपाय को करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी गुड न्यूज़ आपको दे दूँ। मेरे जितने भाई बहन वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको मुझसे फ़ोन पर बातें करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे सेम आईडी से फॉलो कर सकते हैं, thenaturalplanet 108, ठीक है। चलो समझते हैं। आपको लेना होगा इस तरीके से एक बहुत ही प्यारी सी, बहुत ही सुंदर सी बेलपत्र, एक बेलपत्र लेना, ठीक है, ले लिया। बेलपत्र के बाद हमें लेना होगा इस तरीके से तांबे का लोटा, और तांबे के लोटे में जल भर लेना। कहाँ से? अपने घर से। जो एक बेलपत्र दिखाया उस एक बेलपत्र को भी इस कलश के अंदर डाल देना। देखो नियम समझना, आप इस कलश को क्या करेंगे, अपने बाएं हाथ में यानी कि अपने लेफ्ट हैंड में पकड़ मतलब रखेंगे। किसमें? लेफ्ट हैंड में रखना, और इसके मुख को अपने दाहिने हाथ से बंद कर देना। लोटे को, कलश को किसमें रखेंगे? अपने बाएं हाथ में, और इस लोटे का कलश का जो मुख होगा वो बंद करेंगे अपने दाहिने हाथ से, ठीक है, बंद कर देना। और बंद करके ही आपको लेके चले जाना है महादेव के शिवलिंग के पास। इस उपाय को घर पे नहीं करना है, महादेव के मंदिर में ही करना है ना। फेस रखेंगे उत्तर दिशा यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन, और पूरा का पूरा जल बेलपत्र के साथ महादेव का एक नाम लेना है जो कि बीमारी को ख़त्म करना है, झटके को ख़त्म करने वाला नाम है, और वो नाम है पांडुकेश्वर महादेव। कौन से महादेव? पांडुकेश्वर महादेव के नाम से आप क्या करेंगे, उस जल को समर्पित करेंगे। जल बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरेगा। इस जल को किसी भी चीज़ में रोक लेंगे, और जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार पड़ा हुआ है, जिसको झटके आते हैं, मिर्गी है, दौरा आता है, कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम है ना, उसके ऊपर आप उसको छिड़क देंगे या फिर आपको उस जल से उस व्यक्ति को स्नान करा देना है, नहला देना है। हफ्ते में एक दिन कभी भी इस उपाय को करके देख लीजिएगा, आपको खुद फर्क नजर आएगा। उसके झटके तो खैर खत्म हो ही जाएंगे, बाकी जो बीमारियां होंगी वो भी धीरे धीरे करके खत्म होंगी, है ना। कोशिश की इस पूरी वीडियो में मैंने आप सभी को चार उपाय बताए हैं। कोई उपाय समझ में नहीं आया तो उसके लिए बिल्कुल परेशान ना हो, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा रिप्लाई करने की। जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हाँ, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।